आज की वीडियो में हमें कैसी medicine के बारे में बात करने वाल है जो लगभग हर घर में use किशाती है और आपको हर जगा असानी से मिल जाती है पर हमें इसके use के बारे में नहीं पता होता यानि की हमें इसकी कितनी गोली खाने चाहिए और कितनी dose में ये लेनी चाहिए तो आज की वीडियो में हम इसे के बारे में बात करने वाले हैं हम बात कर रहे हैं कॉम्बी फ्लैम के बारे में तो पहले हम जालेते हैं कि कॉम्बी फ्लैम क्या होती है और इसके क्या क्या यूजर्ज होता है देखिए जैसे कि इसका नाम है कॉम्बी फ्लैम ये दो medicine का combination होती है इसमें दो pain killer medicine यूज़ किजाती है एक होती है ibuprofen और एक होती है paracetamol तो ibuprofen की इसमें dose होती है 400 mg जबकि paracetamol की dose होती है इसमें 325 mg इसका use लगबगर परकार के दर्द में किया जाता है जैसे कि body pain, muscle pain, joint pain, headache यानिके सर में दर्द आर्टोटेक यानिके दातों में दर्द, period के समय होने वाले दर्द, inflammation और बुखार में भी हम इसका use कर सकते है अब बात करते हैं इसके doses के बार में यानिकि आपको ये medicine कितनी लेनी होती है तेखिए ये जानना आपके लिए बहुत जरूरी है यह एक primary pain killer medicine है pain होने पर इसकी एक tablet खाना खाने के साथ में लेनी होती है यह medicine आदा से एक घंटे में अपना असर दिखाना शरूर कर देती है इसकी एक बार में एक ही गोली लेनी होती है हम एक बार में एक से ज़्यादा गोली use नहीं कर सकते है और एक गोली लेने के बाद कम से कम दूसरी गोली में 6 घंटे का अंतर होना चाहिए यानि कि इसकी एक दिन में ज़्यादा से ज़्यादा तीन गोली ली जा सकती है और यदि medicine खुद से ले रहे हैं तो तीन दिन से ज़्यादा इस medicine का use नहीं करना चाहिए means maximum तीन दिन तक यह दवा ले सकते हैं अगर तब भी अराम नहीं मिलता तो डॉक्टर से मिलना चाहिए अब बात कर लेता है इसके side effects के बारे में यानि कि अदि आप इसे ज़्यादा use कर लेते हैं या फिर आप इसकी सही dose use नहीं करते तो आपको कौन कौन सी परिसानी हो सकती है तो इसमें कुछ common side effects हैं जैसे कि नोजिया, वोमिटिंग, इस टमक पेन यानिकी पेट में दर्द, हर्ट बन यानिकी सीने में चलन नोना और डायरिया तो यह सब ही इसके common side effects हैं जोकि इसकी proper dose नहीं ले जाने पर हो सकते हैं अगले वीडियो आपको इस मेडिसीन पर चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं हम उस पर वीडियो बना देंगे